24 साल बाद बड़ी बहन के साथ स्क्रीन शेयर करने जा रही है माधुरी दिक्षित जाने कौन है वो बलिवुड एक ट्रेस माधुरी दिक्षित लंबे समय बाद बकेट लिस्ट से दुबारा फिल्मों में कमबैक कर रही है यह माधुरी की पहली मराठी फिल्म है जिससे लेकर वे काफी एक्साइटेड है दिल्चस्ट बात है कि इस फिल्म में माधुरी 24 साल बाद उस एक ट्रेस के साथ स्क्रीन शेयर कर रही है जिसने हम आपके हैं कौन फिल्म में उनकी बड़ी बहन का रोल ने भाया था हम आपके हैं कौन फिल्म साल 1994 में रिलीज हुई थी यह एक पारिवारिक फिल्म थी जिसमें माधुरी और रेनुका शवहने बहने बनी थी बकेट लिस्ट फिल्म में यह जोड़ी एक बार फिर से दिखाई देगी जिससे लेकर माधुरी दिक्षित काफी खुश है रेनुका शवहने के बारे में बात करते हुए माधुरी दिक्षित ने कहा देश जब मुझे पता चला कि फिल्म में एक खास रोल के लिए मिलकर्स ने रेनुका को अप्रोच किया है तो मैं मुझे खुशी हुई मैंने मेकर्स से कहा था कि रेणुका इस रोल के लिए एक दम पर फेक्ट है यहां तक कि मैंने खुद रेणुका को फोन किया और उनसे फिल्म के बारे में पूछा रेणुका ने तो रंत फिल्म के लिए हां कर दी थी माधुरी ने रेणुका और अपने रिष्टे के बारे में बात करते हुए कहा दैश्ट जब हम लोग हम आपके हैं कौन फिल्म के सेट पर मिले थे तब ही से हम दोनों के बीच एक खास जुडाव है फिल्म में हम दोनों ने बेहनों का किरदार में भाया था असल जिन्दगी में हम दोनों एक दूसरे से भावनात मक्रूप से ज़्यादा जुड़े हैं तेजस प्रभा विजेद देवसकर के निर्देशन में बनी फिल्म बकेटलिस्ट महिला प्रदान विशेक पर आधारित है फिल्म की कहानी हर किसी की दिल को छुने वाली है बकेटलिस्ट 25 माई को रिलीज होगी